स्वागत है आज फिर एक बार इस आंसर राइटिंग कूर्स की इस क्लास में आप सभी लोगों का और स्वागत के साथ साथ मैं एक बार आपको बहुत ही तहे दिल से सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं इतना ज्यादा प्यार देंगे इतने सारे लोग इस वीडियो को देखेंगे तो मैं आप सभी लोगों को जितने ही मेरे वीवर्स हैं जिनोंने देखा मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं और इस धन्यवाद के साथ साथ मैं आपके जो उतकर्ष दुवेदी सर हैं जो मेरे तो छोटे भाई हैं उनको भी धन्यवाद देना चाहता हूं क्योंकि इस मंच पर वही मुझे लेकर क्या है थे कि आप इस आंसर आइटिंग कोर्स को यहां चलाईए तो लोग बहुत क्यार को देखें यह जो कूर्स है मुझे लग रहा था कि इतना लंबा कोई वीडियो देखेगा नहीं लेकिन अगर आपको सीखना है तो सीखने के लिए आपको अपना टाइम इन्वेस्ट करना पड़ेगा आप मनी तो इन्वेस्ट करना करते हैं बट यू आप टू स्पे दिन हुएं लेकिन उसमें बहुत सारे लोग पूरे हो चुके हैं तो आप लोग एडमिशन लेना चाहें तो ले सकते हैं और मैं आपको नंबर दूँगा उस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और पूरी बात जानकारी जो आप लेना चाहते हैं वो उसमें ले सकते हैं तो जैसा क पिछले वाले जो मेरे वीडियो को बहुत सराहा परसनली लोगों ने बुला मुझे फोन करके तो मुझे बढ़ा अच्छा लगा और इसी प्रेड़ना से दुबारा आपके सामने आया हूं मैं कि मैं एक और आंसर आपके सामने लेकर क्या हूं जो ग्रूप में स्टूडेंट का एक सबसे अच्छा पॉइंट है कि अगर आप हिस्ट्री से लिखना शुरू करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें कवर अप होती हैं मुझे बोला गया था जो स्टूडेंट से उनकी डिमांड थी के सर आप फूर्थ इंडस्ट्री रेवोल्यूशन के उपर वीडियो बना आ जाए उसमें और डेप्थ आ ठीक है तो आज जो हम लोग टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं वो टॉपिक है मौरे कला पर विदेशी प्रभाव यह प्रशन मैंने जो है अपने मॉडल आपको एक मॉडल क्वेशन के रूप में दिया था इसका आंसर लिखने के लिए दि लिख रहे हैं तो भी कोई पर्क न ही परता और यदी आप इंटर्विव दे रहे हैं तो भी पर्क निपड़ता वह सारी बात जो होती है तो लोग hat अपने त्यारी को ले करके जाते हैं, वही लोग सफल होते हैं, तो इस बात को फिर मैं एक बार आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो लगा हो सकता है, तो just keep patience and keep on watching, you will get something precious from here, तो इसलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, आज का जो हमारा topic है, वो है मौरे कलापर, व से कुछ different होगा, तो बढ़ते हैं हम लोग अपने विशे की तरफ, और जैसा कि मैंने बताया था कि मौरे कलापर विदेशी प्रभाव, यानि इंग्लिश में कहेंगे foreign influence on Morian art, शुरूआत करें, तो एक बात समझ लिजेगा, कि मैं बहुत बड़ा एक आपके सामने scenario, एक ब बात को द्यान से समझिए कि सबसे पहली बात तो कि ये विचार दिमाग में आया कैसे इतिहासकारों के, कि इस पर विदेशी गला का प्रभाव है, कहीं से कुछ source मिलते हैं, मैंने पिछले lecture में बताया था, इसलिए सुना करिए, मैंने पिछले अपने lecture में बताया था, मैं फिर से लिंक डाल दूँ है, पहली बार सुन रहा है, पुराना लेक्टर सुन लीजिएगा, कि वेनेवर यूर राइटिंग एन आंसर इन आफिस फ्री, तो sources and evidences की बहुत जरूरत होती है वहां पर, आप sources and evidences का यूज करके लिखोगे तो आपको बहुत अच्छे marks तो सबसे पहले ये thought जो था वो आया कहां से, तो पहला thought का जो पहला source है, first source thought का कहां से आता है, ये देखते हैं लोग, पहला source आता है, जो पहले देखते हैं, एक चीज और बतायता हूं साथ में, कि जो हम लोग जिस विदेशी प्रभाव की बात कर रहे हैं, जिस foreign influence की बात कर रहे हैं, वो foreign है कौन सा, तो ये है, ज्यादा तर, इरानी, पर्शियन, और यूनानी, अब अगर आप कहीं यूनानी से चूप गए, ग्रीक, अगर कहीं यूनानी यानि ग्रीक से चूप गए, तो नंबर भी चूप सकता है, तो सबसे पहले तो आपको ये बताना है कि foreign influence आखर कौन सी आर्ट का है, तो ज्यादा तर जो है, वो इरानी, यानि पर्शियन आर्ट का मानते हैं, और कुछ यूनानी यानि ग्रीक आर्ट का मानते हैं, क्यों ग्रीक का मानते हैं, क्यों यूनानी का मानते हैं, ये भी हम लोग देखेंगे, तो सबसे पहले जो पहला हमारा जो evidence है, जिसके कारण ऐसा लगता है, लोगों को या इतियास कारों ने माना, तो पहली बात तो इतियास कारों ने माना इसलिए था, कि जब भ हो सकता था वह फौरण से सकता था वेस्ट के इन मुchezूर सकता था तो उनके पूर Efendimiz कईने का प्रयास किया जाता है कि ये चीज कहा थी तो पहली बात इस सारे इतियास कार जो है वो विदेश हैं तो नहींने उसको कौण से देखा कि यहां कैसे आया जिंफ iba इनको नहीं आता हुगा इसका एक कारण और भी है जो थोड़ा सा जैनुवन है वो उसको भी समझ लिए तो आपको एक आर्ट जो आपके सिलेवस में है ना आर्ट एंड कल्चर तो आर्ट का इतिहास भी मैं साथ ही साथ में स्लाइन में बता रहा हूं कि सबसे पहले आर्ट का जो नमूना हमको शुरुआती दोर में मिलता है एक तो चित्रकला के रूप में भीम बेटका में मिलता है उसका कोई सम्मंद यहां से नहीं है जो मूर्थी कला या यह सब चीज़े जो आपको देखने को मिलती है वो सबसे पहले आपको दिखाई देती है इंडस वैली सिव इस गैप में हम मौरेन आर्ट को देखते हैं कि पाशान यानि की स्टोन पर जाकर कर दिखाई देती है तो यह बीच का जो गैप है इस गैप में हमको बहुत सारे जो एविडेंस हैं खुदाई में वो मिलते नहीं कि यह जो सुच्छ था यह जो एक बदलाव था यह जो चलिए evidence क्या है ये भी देखते हैं evidence ये है कि सबसे पहला evidence था कि इरान में एक हकामनी सामराज्य था और वहां का राजा तो दर्वायू था English में उसको Darius बोलते हैं ठीक है तो चाहे तो Darius लिख लीजिए या दर्वायू लिख लीजिए और भारत में जो मौरे राजा था वो वो देख लीजिएगा इस तरीके का analysis आपको मिले गई नहीं तो इधर Darius और उधर अशोक ये दोनों जो हैं क्या करते हैं अभी लेख लिखते हैं आपने पढ़ा होगर तो देखिएगा ये लोग अपने अभी लेख लिखते हैं जिसको हम लोग inscription बोलते हैं एंगलिश में तो दोने ही लोग अपने inscription लिखवाते हैं और inscription में क्या करते हैं कि third person यानि तर्तिये पुरुष में शुरुवात करते हैं थार्ड परसन में थार्ड परसन समझते हैं आप लैंगवेज में तर्तिये पुरुष्यानी किसी नाम से तो अशोक लिखता है देवनाम प्रिये दर्शी राजा और डेरियस बीसी तरह से अपने आपको संबोधित करता है दूसरी बात ये अभिलेग जो लिखते हैं उसके और ये लिखता है लिपी लिपी और डिपी ये दोनों शब्द लिखते हैं तो इससे एक समानता देखने को मिलती है और उसके बाद जो भी पढ़ने वाला है पाठक है जो रीडर है इनके अभिलेखों का वो जो है इससे सीधा-सीधा जो है जा करके संबोधित उसको करते ह पुरुष में जो भी पढ़ता है वो सीधा सीधा इन से संभोधित हुता है तो चूकि ये पहले था अशोक बाद में था तो लोगों को ऐसा लगता है कि अशोक के ऊपर कहीं ना कहीं देरियस का इंफ्लुएंस था तो पहला एविडेंस बात समझ में आती जाईए तो आप नोट करते जाईएगा जो जो मैं आपको बाते बता रहा हूं इसको आप नोट कर लीजेगा इंगलिश वाले इसको अशोका लिख सकते हैं ठीक है इसके बाद अगली जो बात इंपॉर मौरे प्रासाद मौरे प्रासाद का मतलब महल कैसल पैलेस मौरे पैलेस तो एक मौरे पैलेस का एविडेंस मिला है जो की बहुत विशाल था और उसकी तुलुना जो है उस समय जो लोग विजिटर्स थे उन्होंने की है सूसा परसी पूलस एक बिताना ये सब जो बड़े बड़े उस समय के जो इरानी सामराज्य के जो महल थे उन महलों की तुछ से तुलना किये और कई लोगों ने तो ये भी बताया कि मौरें का जो प्रासाथ था मौरें पैलेस जो था वो उन्हों से जादा भव्य था जादा ग्रैं है तीसरा जो प्रेड़ना का जो सोर्स है वो देखिए कहां से आता है किस कारण से ऐसा कहा जाता है ये सारी बातें समझ नहीं है आपको तीसरा जो है वो है पिलर्स यानि स्तंब्र परसी पूलस के महलों को यदि देखा जाए तो आप देखेंगे कि परसी पूलस में इस तरीके के पिलर्स बनाए गए है ध्यान से देखिए गाई इसको और इस पिलर्स के उपर इस तरह से जानवर बने हूँ है यह करके इतना चार्ट तो मैं नहीं बना पाऊँ है लेकिन कोशिश कर रहा हूँ जैसे सपोस कीजिए यह दो शेर बने हूँ है और इस शेर के उपर इस तंब की जो बिल्डेंग है उसकी छट की हुई है इस तरह से यह तो कई लोग यह मानते हैं और आपको पता है कि अशोका ने अपने पिलर्स भी लगवाए थी पूरे इंडिया में जहां जहां उसका सामराज्य था तो इस पिलर्स की तुलना भी उ जानवर बैठा हुआ है अगर आपने मौरे सामराज्य को हिस्ट्री में पढ़ा है तो तो इन दोनों रिलेशन्शिप के कारण भी लोगों को ऐसा लगता है कि इस पर्सी पूलस के जो स्तम्भ थे इनका इंफ्लूएंस जो था वह इसके उपर था चौथी बात अब यूनानी बात पूरी नहीं हुई अब यह आप कहो गए यूनानी वाली जो बात थी वो रह गई अब अन्तिम और चौथी बात जो है वो यूनानी कला के लिए इशारा करती है ग्रीक इंफ्लूएंस के लिए और ग्रीक इंफ्लूएंस जो है वो सम्देक का इन कलाओं में जो जानवर दिखाएं गये या जो भी कला करती है विशेश प्रकार का एक संवेख है एक विशेश प्रकार का भाव है जिसमें एक विजेता जैसा भाव है तो यह मान करके चलते हैं चुकि एलेक्जेंडर ने उस समय पूरे इस तक जो है इंडिया तक जीत लिया था तो बहुत बड़े एरिया पर अपना चुकि शासन किया था तो यह प्रभाव जो है वहां से आया के जो कलाकरतियां बनाई जाए उनमें एक संवेख भावनात्मक संवेख उसको दिखाया जाए तो आप देखते हैं जैसे हमारा जो चार शेर वाला लॉइन कैपिटल है समझने की चीज़ ज़्यादा है यहां पर इसलिए उसको सुनिएगा ज्यादा ध लिखते हैं तो जो एक भवेता का जो एक्सप्रेशन है वीड़ता का और आत्मकरिमा का जो एक्सप्रेशन है वो यह बहते हैं कि यह कहीं ना कहीं ग्रीक से लिया गया तो संवेख की जब बात आती है चार बात हैं आपको लिखनी होती जब ऐसा आप आंसर लिखकर करके आ अब फिर मैं आपको बताऊंगा कितना प्रभाव विदेशी है क्या उसको माना जा सकता है या नहीं माना जा सकता है इसके बारे में हम चर्चा करते हैं तो अब हम लोग देखेंगे के अभी हमने देखा कि ये जो प्रभाव थे ये किस-किस तरीके से हम लोगों के सामने आये कौन सी चीजों का इनलेसिस किया कला विदो ने जो हमारे आर्ट के जो स्पेसिलिस्ट थे उन लोगोंने किन-किन चीजों का इनलेसिस किया और फिर इस निशकर्च पर पहुँचे और मैंने जैसा कि आपको बताया था कि यह सारे जित्ते भी लोग हैं यह सब अंग्रेज या फॉरें राइटर्स फॉरें इस्टोरियंस हैं जिन में नाम अगर आप देखना चाहिए तो देख सकते हैं जैसे स्पूनर है ठीक है और इसके बाद आपका जॉन मार्शल है पढ़ लिजीए आप मैंने अंसर तो जो है आपको मैं अपने ग्रूप में देता हूँ पूरा लिखा हुआ तो बहुत लिखने की जरूद नहीं है आप समझने ही कुशिश कीजिए एक और बड़े इंपॉर्टेंट हैं परसी ब्राउन ये बहुत बड़े कलाविद हैं और इनको आप जब तक इंशेंट इस्ट्री पढ़ेंगे तो परसी ब्राउन को पढ़ते रहेंगे तो कुछ इतिहास कारों का एदी आपको लेक करना हो तो आप कर दीजेगा परसी ब्राउन का जॉन मार्शल का स्कूनर का ये सारे लोग ये बात बोलते हैं और सबसे ज़्यादा जो similarity है वो similarity इनको दिखाई देती है उनी इस्तम्मों में जो मैंने आपको भी बना करके दिखाए थे एक बार फरसे दिखा देता हूँ ठीक है इस तरह से मैं ज़्यादा तो अभी ड्राउन ही कर रहा हूँ और इसके उपर कोई एक शेयर या कुछ जैसी आकरती बैठी ही इस तरह से अब दूसरी तरफ अशोक के पिलर्स हैं इस तरह से उसको जब आप देखोगे तो इस तरह से तो उसके बाद आप देखोगे कि उसके उपर एक ये इस तरह से बना है और बीच बीच में ये इस तरह से करके चक्र और फिर कुछ जानवरों किया करती है फिर उसके बाद उपर जो है शेर बनाया हुआ है या अलग-अलग तरीके के उसमें एनिमल्स बनाए हुई तो अब एक टो पिलर्स की बात हूए तो पिलर्स में सिमिल्यरिटी है कहते हैं कि पिलर सिमिलर हैं इंफ्लूइंस थे हैं पिलर दूसरी बात एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है पॉलिश जो चमकदार पॉलिश इस पर की गई है जो जिसकी वेशे यह आज भी चमकते हैं अगर आपको मौका मिले तो कभी देखिएगा जाकर के बहुत सारी जगे पर इनके अफ्शेश हैं कहीं म्यूजियम जाएएगा तो देखिएगा वहां पर इनके हिस्से रखे हुए है तो यह चमकदार जो पॉलिश इस पर की गई है इस पॉलिश को भी यह मानते हैं कि यह पॉलिश का जो इन्फ्लूएंस था वो भी इरान से लिया गया था क्योंकि वहां के जो महल बने हुए थे जो वहां के पैलेसिस थे उनके उपर वो पॉलिश की गई थी तो वो पॉलिश का भी जो एक हाँ तो यह जो चोटी चोटी चीजना जो आप चूपते जाओगे नगे लगेगा की कही ना कहीं हमसे चूप गया तो चोटी चोटी चीजने जब लिखो के तभी आपको marks लिखेंगे मैंने answer चेक किये थी तो मैंने बहुत सारे लोगों को का कि आपने बहुत सताई इस तरका बहुत average level का answer लिखा क्योंकि इसमें काफी depth लाई जा सकती थी चाहते तो बहुत discussion किया जा सकता था और उसी limited जो word है आपके उसमें किया जा सक सकता है तो आपने similarity की क्या similarity देने की बात कही है देखिए लेकिन अब बारी बारी से हम देखते जाते हैं कि फर्क क्या है पहला फर्क देखिए क्या है बाद में polish की बात करेंगे सुनिएगा ध्यान से यहां लिखने के लिए कम है समझने के लिए जाता है थोड़ा सा उसके बाद मैंने जैसा बता है कि जो लोग group में हैं उनको model answer वहीं मिल जाता है तो वहाँ पर सारी बात लिखी हुई है English में भी मिलता है Hindi में भी मिलता है देखिए पहली बात तो कहा ह कि यह जो स्तंब है जो मौरयन स्तंब है यह individual खड़े जघये जगे पर और चुकि अलग अलग जगै पर खड़े हुए तो यह कहीं ना कहीं जर प्रतीख रुड़े के अ बड़े-बड़े महल बना जाते तो उसमें बीच-वीच में फिलर्स बना जाते हैं तो यह उस पिलर का पार्ट हैं तो सबसे पहली बात तो यह है दूसरी बात जो सबसे बड़ी बात है वह यह है कि अशोकन पिलर जो है वह एक आश्म है एक आश्म का मतलब होता है made with a single rock made with a single rock एक single rock को काट करके इतना बड़ा इस्तम्म बनाया है सोचके देखेगा कितनी कठिन बात है जबकि यह कई जगे से जोड़ करके बनाये गए है तो यह बेसिकली एक डिफरेंस है एक एक आश्म है सिंगल रॉक से बनाया हुआ है जबकि पर्सी पूलस के इस्तम्म कई जगे से जोड़ लगा करके बनाये गए हैं तो यह भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस है इसके बाद इसके उपर एक और आकरती है ऐसी घंटे जैसी यह उसके उपर जानवर है यहां पर आप देखोगे तो यहां पर भी एक इस तरीके की आकरती आपको दिखाई देती है तो इसको लेकर के भी चर्चा की जाती है कि भई यह इसके इंफ्लोएंस से बना हुआ है तो यह विशेश रूप से घंटा यानी बेल के शेप है लेकिन भारती एक अलाविद जो है वो जो आर्ट के स्पेशलिस्ट है इंडियन वो यह मानते हैं कि यह तो भई कमल है कमल मतलब लोटस और लोटस तो इंडियन सिंबल है और इंडियन सिंबल का यूज उन्होंने किया है और इसके उपर फिर एक किसी जानवर को बठाया है अब बारी आती है जानवरों की यानि एनिमल्स की इस पर जो जानवर है वो बैल और शेर हैं दो जानवर हैं जबकि आप यहां पर देखोगे तो आपको सिंग मिलेगा यानि लॉइन फिर उसके बाद यह दिए आप देखोगे तो आपको बैल भी मिलेगा बुल फिर आप देखोगे तो आपको इस पर एलिफेंट हाथी भी मिलेगा आपके लिए पूसता हूँ कि कौन सा बताईए वो कौन सी जगह है फिर इसी को बढ़ा करके आप देखेंगे इसमें जो आप देखते हैं यह दो तरफ को मुझ बनाए हुए मतलब जो लॉइन है वो दो हैं पीट से पीट सटा करके दो बैठे हुए किस तरफ और एकिस तरफ जबकि हमारे यहां सिंगल भी है और सिंगल के साथ साथ चार वाला भी है जो हमारा नैशनल एंबिलम है जो हमारा जो राष्ट्रिय प्रतीक है उसमें चार वो दिये गए हैं तो यह जो डिफरेंसेज हैं दोनों में यह डिफरेंसेज हैं influence दिखा सकते हैं लेकिन differences बहुत सारे हैं दूसरी बात यह चिकना है पूरा देखिए यहां से सपाट इसको कहेंगे प्लेन सपाट जबकि यह नाली दार है इंगलिश में बोलते हैं टेकनिकल वर्ड इंगलिश में सब बता रहा हूं बाकी देखिए आंसर जो अगर आपको चाहिए तो वह आपको ग्रूप में मिलेगा वहां पर इंगलिश में और हिंदी में दोनों में लिखा हुआ मिलेगा आपको यह फ्लूटेट है देखिए इस तरह से जबकि यह बिल्कुल प्लेन है तो यह भी बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों पिलर्स के बीच में तो अब बात आ जाती है कि या तो आप इंफुलेंस माल लीजिए और एक लास्ट जो था वो पॉलि यह इक इत्यासकार है वासु देव शरण अगरवाल सुनिए ध्यान से वासू देव शरण अगरवाल लिखने से थोड़ा सा लेट हो जाता है यह समझने वाला विश्य här जादा है मैं आपको उद्वर इक देता हूं वासू देव शरण अगरवाल उन्होंने एक खूज की और एक हमारा पुराना ग्रंथ है आपस्तम्ब सूत्र तो उससे उन्होंने पता लगाया देख करके के यहां पर बहुत पहले से इस तरीके की चमकदार पॉलिश बरतनों पर की जाती थी और हम देखते हैं कि उस काल में हमको इस तरीके के चमकने वाली जो पॉलिश करने की बरतनों को यह बहुत पहले से चली आ रहे थी पॉलिश की जो कला है ये कला भी इंडियन है और पहले से यहां पर थी तो अब बात आ करके फस जाती है भई कि हम अम इदर जाएं फॉरेंड इंफ्लूएंस की बात मानें तो अगर कुछ बातें आप देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि फॉरेंड इंफ्लूएंस है और कहीं न कहीं जब दूसरी तरह आप देखोगे तो आप ये भी देखोगे कि डिफरेंसेज भी हैं तो अब हम बात कौन सी मानें ये देखना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है और यहीं से आपको तर में अंग को मिलना शुरू होंगे कि हम क्या लिखने जा रही है तो आपने वो बाते लिखी जो उस पक्ष की हैं और इस पक्ष की हैं अब आप क्या लिखने के लिए जा रहे हैं वो आपको बताऊंगा जो आपको last क्योंकि इसमें जो number मिलेगा वो last की जो paragraph होंगे वहाँ पर जा करके आपको number मिलेंगे तो अब हम देखेंगे कि last के conclusions में हम कौन-कौन सी lines लिखते हैं अपने कौन-कौन से राय देते हैं दोनों तरफ की बातों वो सुन करके उसको हम लोग देखेंगे तो अब हम लोग देखेंगे कि क्या हमको निश्कर्स देना है तो सबसे पहली बात तो देखें क्या है कि जो यह मानते हैं और आप चूंकि इंडियन हैं तो आपको इस तरीके की बातों पर भी विश्वास करना पड़ेगा कि नहीं भई हमारे पास अपना कुछ ना कुछ पी था तो पहली बात जो आती है वो यह है कि जितने सिंबल्स हमने प्रियोग किये इसमें जो सिंबल यूज हुए है मोरेन आर्ट में जिसको हम लोग कहते हैं प्रतीक अब प्रतीक के रूप में जैसे बैल अब बैल तो आप देखिए सिंदु सब्विता के काल से ही चला चला रहा है ठीक है हाथी हाथी जो है महात्मा बुद्ध जो थे उनके गर्ब में धारन होने का प्रतीक है और आप जानते के अशोक बौध था तो इस प्रतीक का प्रियोग उसने हाथी का किया है इसके बाद सिंग का प्रियूक किया गया है तो ये बताते हैं कि सिंग जो है वो मौरे सामराजी की जो भविता और चारों तरफ चारों दिशाओं में जो उसकी जह जह कार थी उसको प्रदर्शित करने के लिए लॉइन का यूज किया गया है उसके बल को मौरे सामराज्य के बल को प्रदर्शित करने का उसके प्रभाव को प्रदर्शित करने का एक प्रतीख है तो इसके बाद आप देखते हैं धम चक्र तो धम चक्र से तो आप पूरी तरसे परचित हैं कि ये तो बहुत प्रतीख है तो इस तरह से हम देखते हैं कि मौरे कला जो या जो मौरे जो आर्टेस्ट थे जो मौरे शिल्पी थे उन्होंने एक चिर परचित कला को अपनाया और उसको एक नए आकार में ढाला नए रूप में ढाला अगली लाइन चाहें तो आप लिख सकते हैं इसमें बैलेंस करने के लिए वो लाइन ये है कि ये मान लीजिए मान भी लिया जाए कि मौरे कला पर क्या था यूनानी या इरानी या विदेशी प्रभाव था तो भी हम यह नहीं कह सकते हैं कि मौरे कला के जो नमूने हैं जो I you they are not just the copy is the exact copy Cities पूरी तरह से जो नकल है वो नहीं है उसको अपने तरीके से उन्होंने अपने रूपP में ढाला है प्रभाव हो सकता है लेकिन वह इतना बड़ा प्रभाव नहीं है के पूरी तरह से उसको नकल माल ली जाये तो इस तरह से चाहें तो आपको एक एंडिंग अपने नोट्स में मिल सकती है जो आपने पढ़ा हो लेकिन अब मैं लास्ट लाइन जो आपको बताऊंगा जो लिखने की है वो आपको चौखा देगी और वो चौखाने वाली लाइन जो है वो बड़ी मदेदार है जब आप मौरे सामराज्य का विदेशी दिखाई देते हैं वो किसी समय मौरे सामराज्य के ही अंग थे तो इनको विदेशी कहने की संभावना बनी ही सकती क्योंकि मौरे ने उससे को जीत लिया था जहर सी बात है जब वो उसके सामराज्य का अंग बन गए थे तो जहर सी बात है कि वहां के जो भी लोग रहे होंगे उनका influence मौरे सामराजी पर आया होगा और मौरे ने उनका प्रयोग अपने लिए किया होगा तो आज जो हिस्से हमको विदेशी दिखाई देते हैं वो किसी समय मौरे सामराजी का ही यंग थे तो अगर इसमें कोई ऐसी बहुत बड़ी बात नहीं है कि यदि हमने वहां से कुछ ले लिया हो अपने ही सामराजी से उनका सामराजी था चंदरगुप्त मौरे ने सेलुकस नेकेटर से जीत लिया था उस समय वो इस से तो उस प्रभाव को यदि यहां से ले करके आ गए हों तो कला के नमूने तो बहुत दूर दूर तक अपना प्रभाव छोड़ते हैं जैसे बंगाल में रजगुल्ला होता है लेकिन खाते दौम यहां भी हैं तो मौरे सामराजी का ही जब अंग था तो जाहिर सी बात है कि मौरों ने अपने सामराजी के ही इस से के कुछ आठ के पीसिज को यूज करके अपने ही सामराजी में पूरी लगाया तो आप देखते हैं कि पूरी उसमें जो आठ के पीसिज मिलते हैं तो अशोक के जो स्तम हैं वो हमको इन छेतों से भी मिलते हैं जो ईजान के बॉर्डर तो समझाती नहीं थी तो ऐसे स्थम्म वहां लगाए गए थे सिर्फ इसलिए क्योंकि वहां पर रहने वाले जो लोग थे उनके सामराज्य में वो दूसरी तरीके की भाषा को समझते थे लेकिन वो हिस्सा उनके सामराज्य का एक अंग था तो इस चूक को थोड़ा सा इतियासकार कहीं न कहीं कर जाते हैं जब आप इस लाइन को लिखतर के हैंगे कि इसमें कोई शक नहीं कि वो हिस्सा जिसको आज हम इरान का हिस्सा मानते हैं वो हिस्सा किसी समय कहां था मौरे सामराज्य का अंग हुआ करता था तो इसमें कोई अचमबे की बात नहीं है कि वहां के शिल्पियों को ला करके अपने यहां प्रयोग किया गया हो मौरों ने और एक नई किसंद की कला का विकास किया गया हो जो अपने आप में अभूत पूर भी थी और अद्बूत भी थी इसी के साथ अपने उत्तर का आप एंड कर सकते हैं आशा करता हूँ कि आपको यह उत्तर लेखन की जो प्रक्रिया है और जो कक्षा है आपको पसंद आएगी जैसा जैसा आपका रिस्पॉंस आता जाएगा मैं कोई बहुत प्रोफेशनल टीचर नहीं हूँ मैं आपको बता जूँ तो मैं बहुत सारी चीजों के लिए नहीं आता है इसलिए मैं पहले ही आपसे बोल देता हूँ कि आपको अच्छा लगे तो देखिए अगर आपको काम का नहीं लगता है तो आप अपना टाइम मेरे उपर वेस्ट मत करिए तो लगता है तो मैं और वीडियो आपके लिए लेकर के आता रहूंगा अगले वीडियो में फिर एक कॉश्चन के मॉडल आंसर के साथ मिलेंगे तब तक के लिए अलविदा